बिरजू मजूरी करता था, उसकी शादी नहीं हुई थी। गांव से दूर एक छोटे से घर में वो रहता था। एक दिन घर लौटते वक्त उसे एक औरत दिखी।
क्या मैं तुम्हारे यहाँ रुक सकती हूँ?
बिरजू ने हाँ कहा। उस दिन से औरत बिरजू के पास ही रहने लगी, लेकिन उस दिन से बिरजू की तबीयत ज्यादा खराब होने लगी। एक रात बिरजू ने औरत को दिया बुझाने को कहा तो उसने अपने हाथ लंबे कर अपनी जगह से ही दिया बुझा दिया। तब बिरजू को समझ आया कि ये एक चुड़ैल है।
मैं तुम्हारा पूरा ख्याल रखूंगी, बदले में मुझे सिर्फ रोज रात को तुम्हारा खून चाहिए और अगर किसी को बताया तो तुम्हें मार डालूंगी।
एक दिन एक गांव के साधु ने बिरजू से उसकी हालचाल पूछनी चाहिए, लेकिन बिरजू दूर से ही जाने लगा। तब साधु ने कहा, प्रसाद तो लेते जाओ। इधर जब बिरजू घर पहुंचा,
जो भी लाए हो उसे फेंक कर घर में आना।
तब बिरजू ने प्रसाद को फेंक दिया।
वो कागज भी फेंक दो।
मैं अब इस कागज़ को नहीं छोड़ूंगा।
अगर तुमने उस कागज को नहीं छोड़ा तो मैं तुम्हें मार डालूंगी।
तुम्हें जो करना है कर लो।
ये बात सुनकर वो डायन वहाँ से चली गई।
बाद में बिरजू ने देखा कागज पर हनुमान चालीसा थी।